सम्टाइम्स, वी वेर अनबल तो एक्स्प्रेस आर फीलिंग, आर पीन, आर हार्ट सिचुएशन तो एनिवान क्यों? क्यों ऐसा होता है हमारे साथ? क्योंकि उस वक्त हमें ऐसा लगता है कि देर इस नो वन, जो हमें समझेगा हमारे इस पेन को समझेगा, बहुत जादा लोनली फील होता है उस वक्त हमें ऐसे इंसान की जरुवत होती है जो हमें चचना करे फिर्फ सुने और समझे क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है? अगर येस, so please share your experience with me और मुझे ऐसा लगता है कि हर एक इंसान अपने जिन्देगी में कभी ना कभी ऐसे दौर से जरुर गुजरता है और वही situation उस इंसान को और भी ज्यादा strong भी बना देती है So, जो लोग relate कर पाएंगे मेरे इस poetry से Please, please, please share your experience, your feelings with me on comment section और जो नहीं कर पाएंगे Please enjoy this video and enjoy this poetry as well और मुझे जरुर बताएगा ये poetry कैसी बनी है And if you like this video, please hit the like और जिन्होंने अभी तक मेरे इस channel को subscribe नहीं किया है Please, please, please do subscribe guys And hit the bell icon as well ताकि next time मैं जब भी कोई video upload करूँ आप लोग को पता चल जाए And please, please, please support me guys I really need your support, I really need your help So, now without wasting any more time, let's get started With my tutti-futti poetry, घुटन ये घुटन घटती ही नही और ये सिंदगी रुकती ही नही ये घुटन घटती ही नही और ये सिंदगी रुकती ही नही जिया नहीं जा रहा है और मर मैं सकती नहीं क्यों तूट रही हूं ऐसे बार बार तूट रही हूं ऐसे जुलने की कोशिश में क्यों हार रही हूं ऐसे छुपाना, छुपाना मैं चाहती नहीं पर बोला भी नहीं जा रहा क्या करू मैं है प्रभु सब कुछ कैसे दूर हो जा रहा खुद को खो दिया मैंने, कैसे खो दिया मैंने कैसे अपनी कीमत उससे कम कर दिया मैंने ठक चुकी हूँ मैं, हार चुकी हूँ मैं दूसरों को खुश रखने की कोशिश में खुद को ही खो चुकी हूँ मैं और ये घुटन घट्टी ही नहीं और ये सिंदगी चुपती ही नहीं जिया नहीं जा रहा है और मर मैं सकती नहीं कर दो अ हुट पुकी हुट रहा है और